आजखल के बिजी लाइफ स्टाइल और खानपान के चलते थाइराइट के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है थाइराइट को कुछ लोग साइलेंट किलर भी मानते हैं क्योंकि इसके लक्षन बहुत देर में पता चलते हैं लेकिन आज हम आपको बताएंगे कुछ ऐसी बाते जिने सुनकर आप थाइराइट के शुरुवाती लक्षनों को पहचान सकते हैं और इस बिमारी की जल से जल रोग ठाम कर सकते हैं लेकिन पहले हम आपको इस बिमारी से जुड़ी कुछ एहम जानकारियां देते हैं आम तोर पर महिलाएं इस बिमारी की जादा शिकार होती हैं थाइराइट ग्रन थी गर्दन में सांस नली के उपर वाकल कॉट के दोनों और दो भागों में बनी होती है यह तितली के आकार की होती है थाइराइट ग्रन थी थाइरॉक्सिन नामक हार्मोन बनाती है इस हार्मोन से शरीर की एनरजी, प्रोटीन उत्पादन और अन्य हार्मोन के प्रती होने वाली समवेदन शीलता कंट्रोल होती है ये ग्रंती शरीर में मेटाबॉलिसم की ग्रंतियों को भी कंट्रोल करती है यह दो प्रकार के हार्मोन बनाती है पहला T3 जिसे tri-iodo-thyronin कहते हैं दूसरा T4 जिसे thyroxin कहते हैं जब thyroid से निकलने वाले ये दोनों हर्मोन आज संतुलित हो जाते हैं तो thyroid की समस्या होने लगती है अगर आपके शरीर में thyroid gland underactive है तो इसके संकेत और लक्षन भी नज़र आते हैं वजन बढ़ना यहां तक कि किसी भी हलकी फुलकी physical activity के बाद भी वेक्ति बहुत ज़्यादा ठका हुआ महसूस करता है अस्वस्त बाल आखे और नखुन यह सबसे पहला लक्षन है जो नज़र आता है नखुन पतले और रूखे होने शुरू हो जाते हैं इससे नाखुनों में दरार बढ़ जाती है और वो जल्दी तूटने लगते हैं इसके अलावा नाखुनों में सफएद लाइन भी नज़र आने लगती है इस रोक से पीडित कई महिलाओं में आखों की बिमारियां हो जाती है जैसे आखे लाल होना, घुजली लगना, आखों में सूजन बता दे हाथों और पैरों में हलके सूजन की रूप में भीज के लक्षन नज़र आते हैं शारीरिक आवशक्ताओं में बतलाओ थाइराइड शरीर की आवशक्ताओं पर भी असर डालता है साथ ही अंडर एक्टिव थाइराइड ग्लेंड अक्सर महिलाओं की आवाज में भी परिवर्तन लाता है उनकी आवाज पहले से भारी और हाश हो जाती है रोक प्रतिरोधक शम्ता कमजोर हो जाती है थाइराइड की समस्या से जल धकान होने लगती है शरीर सुस्त रहता है और शरीर की उर्जा खत्म होने लगती है थाइराइड की समस्या होने पर डिप्रेशन आपके उपर हावी होने लगती है किसी भी काम में मन नहीं लगता दिमाग की सोचने समझने की शक्ती कमजोर हो जाती है या दाश भी कमजोर होने लगती है आनियमित पीरिट्स और अफसाद महिलाओं में पीरिट्स की आनियमित ताएं शुरू हो जाती है ये पहले की तुलना में लाइटर या हैवियर रूप में हो सकता है इसके लवा कई महिलाओं में दो पीरियट्स के इंटरवल भी हो सकते हैं थाइराइड रोप का पता ब्लड टेस्ट से चलता है डॉक्टर उन महिलाओं को थाइराइड चेकप करानी की सला देते हैं जिनमें इस प्रकार के लक्षन पाए जाते हैं यदि आपको भी यह समस्या हैं तो डॉक्टर से सला ले उचित इलाज कराएं